They have given this graph, okay, PV diagram दिया हुआ है और ए पॉइंट के टेम्परेचर 400 केल्विन है, बी सी पॉइंट का टेम्परेचर 600 केल्विन है, बी पॉइंट का टेम्परेचर 800 केल्विन है और ये जो बी सी कर्व है दैट इज एडियाबेटिक उन्होंने बोल रखा है। तो बोल रहा है कि विच वन ऑफ देम, और एक मोल गैस है और डायटोमिक गैस है, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि which one of them is delta U cycle का दे रखा है, फुल साइकिल का 250 और सी ए साइकिल का, ए बी का और इसका, वो बोल रहे हैं which one of them is correct. Okay, तो पहले तो ओके इसको दो तरीके से, पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसको सिंपली अगर मान लो आपको कुछ भी नहीं पता होता तभी भी कैसे निकाल सकते थे। डेल्टा यू साइकिल जब भी होती है पूरी कंप्लीट उसका, okay, so delta U cycle तो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन में ध्यान से देखना क्या करना है, वो तो ज़ीरो होना चाहिए, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। अब सी ए बोल रहा है, C to A, C to A में डेल्टा यू जो होता है is directly proportional to delta T होता है, राइट, क्योंकि टेम्परेचर डिपेंड होता है ना, इसीलिए आइसोथर्मल, आइसोथर्मल का, आइसोथर्मल का सॉरी आइसोथर्मल का जो डेल्टा यू होता है ज़ीरो होता है because T one equals to T two होता है, तो यहाँ पर ये चीज़ ज़ीरो हो जाती है तो डेल्टा यू ज़ीरो हो जाता है, राइट। सो यहाँ पर देखोगे तो टेम्परेचर डिक्रीज़ कर रहा है, अगर टेम्परेचर डिक्रीज़ कर रहा है तो T two minus T one अगर करोगे तो ये नेगेटिव आना चाहिए, करेक्ट, 400 माइनस 600, बट ये पॉजिटिव है, रॉन्ग हो गया। ए बी देखेंगे अब, ए बी, ए बी में टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है यानी कि T two minus T one positive आना चाहिए, बट यहाँ निगेटिव आ रहा है, ये भी रॉन्ग हो गया, गलत, ठीक है, ये भी गलत हो गया। B C, B C automatically correct हो गया, बट चेक कर लेते हैं, बी सी में टेम्परेचर डिक्रीज कर रहा है, निगेटिव होना चाहिए, ये भी निगेटिव है, दैट्स अ करेक्ट आंसर। देखो राइट, आई बेट अगर आपने क्वेश्चन सॉल्व किया होगा तो आप सोच रहे होगे कि नहीं यार आ, हम फॉर्मूला लगाएंगे वैसे कर लेंगे। देखो एंड neet और iit मेंस में वो हमेशा एक क्वेश्चन के लिए फोर तरीके, बहुत सारे तरीके होते हैं सॉल्व करने के, ठीक है। तो यही आपका होता है, ऐसा नहीं है कि बच्चा नहीं कर पाएगा, कोई चौथे तरीके से करेगा, कोई इस तरीके से, कोई इस तरीके से, कोई फास्टेस्ट तरीके से। तो जो जितनी जल्दी करेगा उसका रैंक उतना अच्छा आएगा, ठीक है, यही मेन है, राइट। ये मत समझना कि कोई नहीं कर पाएगा, सभी लोग ऑलमोस्ट कर लेंगे क्वेश्चन। अब इसको हम मेन दूसरे तरीके से देखते हैं, ठीक है। हमें पता है कि delta U for anything is N C V delta T, correct. तो साइकिल के लिए तो ज़ीरो है, खैर उसमें तो कुछ करना नहीं। तो ए बी के लिए निकाल लेते हैं, ए बी के लिए नंबर ऑफ मोल्स वन है, सी वी की वैल्यू, हाँ एक और चीज़ मैं यहाँ पर इनपुट दूंगा, सी वी और सी पी इन दोनों की वैल्यू आपको सबके लिए, मोनोटॉमिक के लिए, डायटोमिक के लिए, दोनों के लिए, मोनोटॉमिक डायटोमिक, मोनोटॉमिक डायटोमिक दोनों के लिए मगअप मतलब आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, आर के फॉर्म में, राइट। तो वहाँ पर क्या होता है, जैसे कि यहाँ डायटोमिक दोनों के फॉर्म में पता होना चाहिए, क्योंकि क्या होता है जब क्वेश्चन आएगा तो आप कन्वर्ट जब करते हो ना ये यूज़ करके C P minus C V equals to R and C P by C V equals to mu, फिर म्यू की value one plus two by F, फिर जो भी वैल्यू होती है वहाँ से निकलते हो, वो that is not a correct approach, वो टाइम कंज्यूमिंग होता है। इंस्टेड ऑफ दैट क्या कर सकते हैं कि इसकी वैल्यू डायरेक्टली याद कर लो और वैल्यू पुट कर दो। जैसे कि सी वी की मुझे डायरेक्टली वैल्यू याद थी फाइव बाई टू आर, ठीक है, मैंने यहाँ पुट कर दिया और उसके बाद मैंने डेल्टा टी कर दिया। तो लेट्स अज्यूम पहले I am calculating for A B, okay, मैं ए बी के लिए लेट्स अज्यूम चेक कर रहा हूँ इसके लिए, ठीक है, पहले यहीं से स्टार्ट करूँगा। तो यहाँ पर मेरा हो जाएगा eight hundred minus four hundred, right, और इसको मैं सॉल्व करूँगा तो मेरा आ जाएगा थाउजेंड आर, ठीक है। यहाँ पर दिया हुआ था माइनस, तो ये पॉजिटिव था, देखो थाउजेंड आर था, तो यहाँ पर हमारा आ, ये आ, गलत हो गया, ठीक है। ऐसे ही करके सब में N C V delta T लगा के प्रोसेस के लिए, सी ए बी सी के लिए, इसके लिए लगा लगा के हम चेक कर लेंगे। एन की वैल्यू वन है, इसकी value five by two R है फॉर डायटोमिक गैस, याद रखना, और डेल्टा टी की value T two minus T one है, ठीक है। अगर ये वाला ले रहे हैं तो six hundred minus eight hundred, ये वाला ले रहे हैं तो four hundred minus six hundred करके निकाल लेंगे, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं था एक्चुअली क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ये इंपॉर्टेंट था कि अगर यही iit एडवांस का क्वेश्चन होता, मैं आपको एक जनरल सजेशन देता हूँ, तो यहाँ पर क्या होता ना, यहाँ पर ऑप्शन सेटिंग ऐसी होती कि आपको एक पॉजिटिव निगेटिव वाला बेनिफिट ना मिलता, बट iit मेंस और neet में they purposely, I am telling you, they purposely want वो रखते हैं कि जो बच्चा थोड़ा सा तेज है, जिसका दिमाग आईक्यू अच्छा है, वो विदाउट सॉल्विंग इसको निकाल ले, ठीक है। तो ये सब जब प्लस माइनस आ जाता है ना, ये जब प्लस माइनस आ जाता है पिक्चर में, तो उसका ही बहुत ही अलग इंपैक्ट होता है, राइट। सो प्लस माइनस को हमेशा हम विदाउट सॉल्विंग निकाल सकते हैं, कहीं भी प्लस माइनस में आंसर आ जाए, plus minus minus plus, right. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, that's why I opted that, right. चलो इसको लिख लो फटाफट।